ओम्त्र्यम्बकम्यजामही शुगंधिम्पोस्टिवर्धनम् उरवारुकमिबबंधनानम्रित्योरमुक्षियमाम्रितात्य। नमिशकार दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि तुलारासी बाले लोगों के लिए आज का दिन याने के 27 अप्रेल 2020 का दिन कैसा बितने वाला है आज आपका भग आपका साथ देगा या नहीं देगा सारी बाते जानेंगे तो वीडियो को आप शुनते रहें परन्तु सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 27 अप्रेल 2020 के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है चतुर थी नक्षत्र है म्रिग सिरा पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है सोम बार आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 43 मिनट में और सुर्यास्त हो रहा है छे बज के 54 मिनट में चंद्रोदे है आठ बज के 33 मिनट एम में और चंद्रास्त है दस बज के 49 मिनट पी एम में रितू है ग्रिस्म आज का दिन काल है 13 घंटे 10 मिनट 45 सेकेंड का महिना है वैशाख आज आपके लिए सुब समय है 11 बज के 50 मिनट से 12 बज के 45 मिनट तक और अशुव काल सुरू होता है 12 बज के 45 मिनट से 1 बज के 37 मिनट तक दूबारा है 3 बज के 23 मिनट से 4 बज के 16 मिनट तक और राहु काल सुरू होता है 7 बज के 22 मिनट एम से 9 बज के 1 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की और तो ये था आज का पंचांग आप बात करेंगे आपके आज के दिन के बाड़े में लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें इसके बिल आइकन को ओल पे आन कर दें और इस वीडियो के नीचे आप हर हर महादेब कमेंट कर दें और दोस्तों इस वीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का भग्यशाली रंग, भग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें आपका समय शांदार हो जाएगा सबसे पहला है आपका सुआस्ते, सुआस्त के लिहाज से आज का दिन आपके लिए सामाने रहने वाला है, दोस्तों आज के दिन आप तनाब लेने का प्रयास बिल्कुल भी न करें, छोटी मोटी बात पे, आप गुसआ भी न करें, अन्य था तनाब के वज़से आपका खराब हो जाएगा और आपको समस्याओं का शामना काफी जयादा करना पड़ेगा इसके बाद बात करते हैं आपके धन संपत्ती के बाड़े में तो पैसों के लिहाज से भी आज का दिन आपके लिए सामान ने ही रहने वाला है आज के दिन अपने खर्चे पे आप कंट्रोल करें और पैसों के निवेस पे भी आप ध्यान रखें क्योंकि निवेस के लिहाज से आज का दिन आपके पक्ष में बिलकुल भी नहीं है अगर आप निवेस करेंगे तो आपका पैसा डूब जाएगा और आने वाले वक्त में आपको समस्याओं का शामना भी काफी जयादा करना पड़ेगा वैसे अगर आपके घर पडिवार के बाड़े में देखा जाए तो आपका पाडिवारिक जीबन भी सामान नहीं रहने वाला है न जयादा बिहतर न जयादा खराब आज के दिन अपने घर पडिवार के माहौल को आप अच्छा करने का प्रयास करें अगर पडिवारिक जीबन में आप कुछ बदलाब करना चाहते हो तो बदलाब करने से पहले अपने घर वालों की शेहमती प्राप कर लें और सेहमती लेने के बाद ही आप कोई बदलाब करें अगर आप घर वालों से पूछे बिना कुछ कर देते हो तो आपका पाडिवारिक जी अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका प्डेम संबंध बेहतर रहेगा और अगर अपने प्डेमी या अपनी प्डेमिका की भावनाओं के शाथ आप खिलवार करते हो तो आपका प्डेम संबंध कमजोर हो जाएगा इसके बाद बात करेंगे आपके कामकाज के बाड़े में तो कामकाज के लिहाज से आपका समय सही रहने वाला है आज के दिन अपने कामकाज में अगर आप कोई बदलाब करना चाहते हो तो बदलाब के लिहाज से आपका समय आपका शाथ देगा अपने कामकाज को आप बेहत और फिरो जी इसके बाद जानते हैं आपके आज के दिन के उपाई के बाड़े में उपाई ये है कि आज के दिन आप भगवान सुर्ज को तामबे के पात्र से अर्ग दें आपका समय सांदर हो जाएगा तो मित्रों यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस वीडियो को आप हर जिगह सेर भी कर दें और इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर लें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद राधे राधे